जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश वनरक्षक और जेल प्रहरी एग्जाम की तैयारी के लिए मध्य प्रदेश के इतिहास से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न, और यह हमारा इतिहास का पार्ट थ्री होने वाला है। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर हम आपके लिए लेकर आए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोगों की स्क्रीन पर है, प्राचीन काल में आगर मालवा किस साम्राज्य की राजधानी थी? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, परमार राजवंश की। प्राचीन काल में आगर मालवा जो है यह परमार राजवंश की राजधानी थी। मालवा के परमार वंशी शासकों की प्रारंभिक राजधानी उज्जैन में थी, परंतु कालांतर में राजधानी धार में स्थानांतरित कर दी गई। मान्यता के अनुसार परमार वंश की उत्पत्ति जो है यह वशिष्ठ के यज्ञ कुंड से हुई थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी गर्मियों की छुट्टी के लिए मुगलों की लोकप्रिय घूमने वाली जगह थी? आप लोगों से यह पूछा जा रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वह क्या होगा आप लोगों को बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी। जल्दी से बताइए कौन सा होगा। तो ऑप्शन नंबर सी आगर मालवा। गर्मियों की छुट्टियों के लिए मुगलों की जो लोकप्रिय घूमने वाली जगह थी वह आगर मालवा थी। आगर मालवा जिला उज्जैन संभाग में स्थित है और आगर मालवा जिला अपनी लाल मिट्टी के लिए प्रसिद्ध है। इसकी सीमा जो है राजस्थान राज्य को छूती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, दतिया बाकर कहलाने वाली कौन सी किताब दतिया का उल्लेख करती है? आप लोगों से ये पूछा गया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर एक महाभारत। दतिया बाकर कहलाने वाली किताब महाभारत में दतिया का उल्लेख है। जो महाभारत है विश्व का सबसे लंबा साहित्यिक ग्रंथ और महाकाव्य है, जो हिंदू धर्म के मुख्यतः ग्रंथों में से एक है। इसे जय संहिता के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए इसके तीन नाम आज हमें पता चले। क्या क्या नाम है महाभारत के? पहले नाम है महाभारत, दूसरा नाम जय संहिता सभी जानते हैं, और आज तीसरा नाम भी जान लीजिए। क्या तीसरा नाम है इसका? दतिया बाकर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है। यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, बत्तीसी बाबरी जो एक जल निकाय है कहां स्थित है? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर इसका जो होगा दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी, चंदेरी में। बत्तीसी बाबरी जो कि एक जल निकाय है चंदेरी में स्थित है। अच्छे से याद रखेंगे आप लोग। इसका निर्माण शेर खान ने चौदह सौ चौरासी में गयासुद्दीन शाह खिलजी के शासनकाल के दौरान कराया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है। यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, भगवान बुद्ध के शिष्य सारिपुत्र और महामोगलियान के अवशेष कहां रखे गए हैं? ये क्वेश्चन हमने आप लोगों को कराया है। यदि आप लोगों ने सारे वीडियो ध्यान से देखे होंगे तो आप इसका आंसर आसानी से कर पा रहे होंगे। mp gk के जो आप लोगों को चलाया जा रहा है फॉरेस्ट एग्जाम के लिए, तो अगर आप सारे वीडियो देख रहे हैं तो इसका आंसर आसानी से कर पाए होंगे। राइट आंसर है सांची स्तूप में। भगवान बुद्ध के शिष्य सारिपुत्र और महामोगलयान के जो अवशेष हैं यह सांची के स्तूप में रखे गए हैं। सांची स्तूप मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में बेतवा नदी के तट पर स्थित है, जिसका निर्माण सम्राट अशोक महान के द्वारा करवाया गया था। सांची स्तूप का संबंध बौद्ध धर्म से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है। यहां पर आप लोगों से पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन देवी हरसिद्धि का एक भक्त था। देखिए यहां पर पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन देवी हरसिद्धि का एक भक्त था, तो इसका जो राइट आंसर वो आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर यहां पर होगा option number A, Maharaja Vikramaditya. Maharaja Vikramaditya जो है यह देवी हरसिद्धि के एक परम भक्त थे। हरसिद्धि देवी का जो मंदिर है यह उज्जैन में स्थित है। धर्म ग्रंथों में उल्लेखित इक्यावन शक्तिपीठों में से हरसिद्धि देवी का मंदिर एक है, ये आपको याद रखना है। और ग्रंथों में या प्राचीन जो पुस्तकें हैं, कहानियों में भी कहा जाता है कि जो राजा विक्रमादित्य हैं यह देवी हरसिद्धि को अपना शीश काटकर चढ़ाते थे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है राजगद्दी एवं रजवाड़ा में किसकी आदम आकार की मूर्ति है, ये आप लोगों से पूछा गया है। राजगद्दी एवं रजा, जो रजवाड़ा है इंदौर में, इसमें किसकी आदम आकार की मूर्ति स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा होगा। करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर एक, अहिल्या बाई की। राजगद्दी एवं रजवाड़ा में अहिल्याबाई की आदमकद आकार की मूर्ति है। अहिल्याबाई होलकर जो हैं सूबेदार मल्हार राव होलकर के पुत्र खांडेराव की पत्नी थी। और यदि आप लोगों से पूछा जाए कि होलकर वंश की स्थापना किसने की थी, तो आपका जो आंसर है वह इंदौर के होलकर वंश की स्थापना मल्हार राव होलकर के द्वारा की गई थी और इन्हीं के पुत्र खांडेराव के साथ अहिल्याबाई होलकर का विवाह हुआ था। और यदि आप लोगों से एक क्वेश्चन जो अभी कांस्टेबल एग्जाम 2022 में पूछा गया, तो मैं आपको बता दूं कि आपसे ऐसा क्वेश्चन भी बन सकता है। क्वेश्चन बनता है कि अहिल्याबाई जो है यह किस राजवंश की राजकुमारी थी, तो आपका जो राइट आंसर है वह होगा चंदेल वंश की। अहिल्याबाई जो है यह चंदेल वंश की राजकुमारी थी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा है। यहां पर आप लोगों से पूछा जा रहा है दोस्तों, शहडोल जिले में किस शासक के सिक्के पाए गए हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया है शहडोल जिले में इनमें से किस शासक के सिक्के पाए गए हैं, तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर आपका जो होगा वह है आप लोगों का option number first Kanishka. Shahdol जिले में कनिष्क के सिक्के पाए गए हैं, ये आपको याद रखना है। उनके अधिकांश सिक्कों पर भगवान शिव और बेल नंदी की प्रतिमाएं थी। कनिष्क बौद्ध धर्म की महायान शाखा का अनुयायी था और इसी के समय में बौद्ध धर्म की चौथी बौद्ध संगति कश्मीर के कुंडलवन में आयोजित हुई थी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है, तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है सन 1942 ईस्वी में छत्तीसगढ़ का एक समाचार पत्र अंग्रेजों का कोप भाजन बना था, तो इनमें से कौन सा एक ऐसा समाचार पत्र है जो अंग्रेजों के अत्याचारों के बारे में सभी लोगों को बता रहा था, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होने वाला है। करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी महाकौशल। सन 1942 में छत्तीसगढ़ का समाचार पत्र महाकौशल जो है यह अंग्रेजों का कोप भाजन या हम कह सकते हैं कि अंग्रेजों के अत्याचार को जनता तक पहुंचाने वाला समाचार पत्र बना था।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर पूछा गया है मध्य प्रदेश में अवंती किसे कहा जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है और बेहद सरल क्वेश्चन है दोस्तों, आसानी से बनना चाहिए। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उज्जैन को। प्राचीन समय में उज्जैन शहर को अवंती के नाम से जाना जाता था। यह प्राचीन 16 महाजनपदों में से एक थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले देखिए उज्जैन से रिलेटेड कुछ जानकारियां मैं आपको दे देता हूं। उज्जैन जो है मध्य प्रदेश राज्य में क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ एक शहर है। इसका प्राचीन नाम जो है अवंती था। वेद पुराणों रामायण में भी इसका नाम देखने को मिलता है अवंती के नाम से। उज्जैन में प्रत्येक 12 वर्षों के अंतराल पर कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है, जो कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा मेला है। उज्जैन में ही क्षिप्रा नदी के तट पर महाकालेश्वर मंदिर भी स्थित है, जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है। तो यहाँ पर पूछा गया है रानी दुर्गावती संबंधित हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से रानी दुर्गावती किससे संबंधित है। चारों ऑप्शन में से आपको बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा जल्दी से आप लोग बताएंगे रानी दुर्गावती किससे संबंधित है। करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी जबलपुर से। रानी दुर्गावती का संबंध किससे है? जबलपुर से। महारानी दुर्गावती कालिंजर के राजा कीर्ति सिंह चंदेल की पुत्री थी। उनका विवाह गढ़कटंगा के राजा दलपत शाह से हुआ था, जो जबलपुर के पास पड़ता है और नरसिंहपुर जिले का चौरागढ़ इस राज्य की राजधानी थी। तो ये सारी चीजें आप लोगों को अच्छे से याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन काफी ज्यादा जो रानी दुर्गावती से पूछे जाते हैं कि यह कहाँ की महारानी थी, तो आपका आंसर होगा मंडला की महारानी थी। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि रानी दुर्गावती, देखिए यहाँ पर इनका जो आप लोगों से पूछा जाता है समाधि स्थल कहाँ है, तो आपका आंसर क्या होगा? जबलपुर में। कहाँ स्थित है? जबलपुर में। इनका विवाह किससे हुआ था, तो आपका आंसर होगा गोंड शासक दलपत शाह से। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है भारत में इंग्लैंड का कौन सा दूत जहांगीर के शासनकाल में अजमेर से मांडू आया, तो इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है। इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number B Thomas Roe. Thomas Roe जो है यह इंग्लैंड का एक राजदूत था जो कि जहांगीर के शासनकाल में अजमेर से मांडू आया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है, तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है राजा भोज ने शासन किया था। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया राजा भोज ने इनमें से कहां पर शासन किया था, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी धार पर। यह अच्छे से याद रखेंगे, परमार वंश के शासक, या हम कह सकते हैं कि परमार वंश के नवे शासक कौन से नंबर के थे? नौ नंबर के। तो परमार वंश के नवे शासक राजा भोज की राजधानी धार थी। राजा भोज विद्वान होने के साथ साथ काव्य शास्त्र एवं व्याकरण के भी ज्ञाता थे। यह आपको अच्छे से याद रखना है। उन्होंने कबीर राज की उपाधि भी धारण की थी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और राजा भोज के नाम पर ही मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी भोपाल का नाम पड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा गया, तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा संस्कृत कवि मध्य प्रदेश का नहीं है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और बोला इनमें से कौन सा संस्कृत कवि ऐसा है जो मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित नहीं है।
करेक्ट आंसर होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, कल्हण। देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? कल्हण। कल्हण के बारे में हम सभी ने सुन रखा है, इन्होंने राजतरंगिणी की रचना की है, तो आपको याद रखना है कि कल्हण कश्मीरी इतिहासकार, राज, कश्मीरी इतिहासकार और राजतरंगिणी के रचयिता हैं। यह आप लोगों को याद रखना है। कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है कि जो राजतरंगिणी है इसमें किसका वर्णन किया गया, तो आपसे जो आंसर होता है वो होता है कश्मीर के इतिहास का। तो कश्मीर से संबंधित है कल्हण। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, यदि आप लोग मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा 2023 की सभी शिफ्टों की पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं, या फिर आप लोगों मध्य प्रदेश पटवारी एग्जाम 2023 के जितने भी सब्जेक्ट हैं उनके टॉपिक वाइज पीडीएफ सभी शिफ्टों की डाउनलोड करना चाहते हैं, जैसे मैथ्स की सभी 70 शिफ्टों की पीडीएफ, ओनली साइंस की सभी 70 शिफ्टों की पीडीएफ, ओनली हिंदी की सभी 70 शिफ्टों की पीडीएफ, ओनली जीके की सभी 70 शिफ्टों की पीडीएफ, ओनली इंग्लिश की सभी 70 शिफ्टों की पीडीएफ, जो कि आपके फॉरेस्ट एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो ये पांचों सब्जेक्ट की अगर आप टॉपिक जो आप लोगों की सब्जेक्ट वाइज पीडीएफ है इसे भी डाउनलोड करना चाहते हैं पूरी 70 शिफ्टों की, तो भी आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी गई है, नहीं तो आप लोग इस नंबर पर, जो नंबर मैं आप लोगों को यहाँ पर स्क्रीन पर बता रहा हूँ, इस नंबर पर भी आप व्हाट्सअप करके हमसे आसानी से यह सारी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले फॉरेस्ट एग्जाम में आपका भी सिलेक्शन हो पाएगा। साथ ही साथ यदि आपका आबकारी एग्जाम 2023 और फॉरेस्ट एग्जाम जो आपका कांस्टेबल एग्जाम है एमपी पुलिस, उसके 2022 के पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं तो वह भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा, तो यहाँ पर पूछा गया है अकबर के साथ युद्ध करने वाली रानी दुर्गावती कहाँ की रानी थी? तो अभी हमने पढ़ा था कि ये कहाँ की रानी थी, गढ़मंडला की रानी थी। इनका विवाह किससे हुआ था? गोंड शासक दलपत शाह से, और यह चंदेल वंश की राजकुमारी थी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया मांडू निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, ये आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो इसका होगा दोस्तों वह है आप लोगों का, जल्दी से बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर, जल्दी से बताइए, ऑप्शन नंबर बी रानी रूपमती। मांडू निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आंसर होगा रानी रूपमती से। मांडू जो है यह रानी रूपमती और बाज बहादुर की प्रेम गाथा के लिए जाना जाता है, यह आपको अच्छे से पता होना चाहिए। मांडू की बात की जाए तो मांडू धार जिले में स्थित है। यह मूलतः मालवा के परमार राजाओं की राजधानी थी। रानी रूपमती महल, मांडू में रानी रूपमती महल, बाज बहादुर महल, दाई महल, जहाज महल, आलमगीर दरवाजा, जहांगीर दरवाजा, यह सभी क्या है, दर्शनीय स्थल हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए मांडू से तीन क्वेश्चन और पूछे जा सकते हैं। अगर आपसे मांडू का पूर्व नाम पूछा जाए, पुराना नाम, तो मांडू को पूर्व में मांडवगढ़, सादियाबाद या करीमाबाग शहर के नाम से भी जाना जाता था। आगे चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ स्थित है?
तो इसका राइट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर इसका होने वाला है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी, ग्वालियर में। महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ स्थित है? तो आंसर होगा ग्वालियर में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया, तो यहाँ पर पूछा जा रहा है किसके नेतृत्व में आदिवासियों ने आंदोलन शुरू किया था? ये राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर इसका जो होगा दोस्तों वह है आप लोगों का, जल्दी से बताएंगे किसके नेतृत्व में आदिवासियों ने आंदोलन शुरू किया, तो इसका correct answer option number first Bhima Nayak. Bhima Nayak के नेतृत्व में आदिवासियों ने आंदोलन शुरू किया था। भीमा नायक का जो जन्म है 1840 में पश्चिमी निमाड़ रियासत के पंचमौली गांव में हुआ था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है रानी दुर्गावती ने मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में शासन किया था? करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है, रानी दुर्गावती ने मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में शासन किया? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए गोंडवाना। अभी हमने पढ़ा था कि जो रानी दुर्गावती है यह गढ़ मंडला की एक गोंड शासिका थी जिनका विवाह गोंड शासक दलपत शाह के साथ हुआ था। यह चंदेल वंश की राजकुमारी थी और इनका जो समाधि स्थल है वो कहाँ स्थित है? तो जबलपुर में स्थित है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है संत सिंगाजी मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र के निवासी थे? तो इसका जो राइट आंसर है वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी निमाड़ क्षेत्र के। संत सिंगाजी महाराज का जो मंदिर है निमाड़ में, खंडवा जिले में स्थित है और यह निमाड़ क्षेत्र के निवासी थे। इनके अलावा निमाड़ अंचल की प्रमुख गायन शैलियाँ, देखिए ये जो निमाड़ अंचल क्षेत्र के निवासी थे और इनके अलावा निमाड़ अंचल की प्रमुख गायन शैलियाँ नाग नाथपंथी गायन, मसानिया गायन, फाग गायन आदि हैं। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है चंद्रशेखर आजाद का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? यह आप लोगों से पूछा गया है। काफी इजी क्वेश्चन है, राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर देखिए पुराना क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया तो पुराने के हिसाब से क्या हो जाएगा, झाबुआ इसका करेक्ट आंसर होगा। अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद का जन्म मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले, वर्तमान समय में ये किस जिले में, तो आपका आंसर होगा अलीराजपुर जिले में। किस जिले में है? अलीराजपुर जिले में। तो अब ऑप्शन अगर आपको यहाँ पर झाबुआ नहीं दिया जाता, अब क्या दिया जाता है, अलीराजपुर दिया जाता है, तो आपको अलीराजपुर आंसर लगाना होगा। तो देखिए यहाँ पर बात की जाए तो अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद का जन्म मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले, वर्तमान अलीराजपुर जिले के भावरा ग्राम, और वर्तमान समय में उस भावरा ग्राम का नाम बदलकर आजाद के नाम पर ही चंद्रशेखर आजाद नगर कर दिया गया है। तो कहाँ हुआ था इनका जन्म? अलीराजपुर जिले के चंद्रशेखर आजाद नगर में इनका जन्म हुआ था। और प्रयागराज इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में इन्हें वीरगति प्राप्त हुई थी, जिसे आजाद पार्क के नाम से भी जाना जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा है। आप लोगों से पूछा जा रहा है किस नरसंहार को मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग कांड कहा जाता है? राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि इसका जो राइट आंसर है वह क्या है। इनमें से किस नरसंहार को मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग हत्याकांड के रूप में जाना जाता है?
करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर एक, चरण पादुका नरसंहार। मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग हत्याकांड चरण पादुका नरसंहार को कहा जाता है। यह मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। चौदह जनवरी उन्नीस सौ इकतीस को मकर संक्रांति के मेले में चरण पादुका में हो रही सभा को सेना ने घेरकर निहत्थे लोगों पर मशीन गन व बंदूकों से गोलियां चलाई, जिसमें 21 लोगों की मौत हुई थी तथा अनेक गंभीर रूप से घायल हुए थे। इसे ही मध्य प्रदेश के जलियांवाला बाग हत्याकांड के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, उस राजा का नाम बताइए जिसने सीहोर में जामा मस्जिद बनवाई थी। सीहोर में जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया? करेक्ट आंसर आप लोगों का होने वाला है option number A, Muguddin Shah. Muguddin Shah ने सीहोर में जामा मस्जिद का निर्माण कराया था। जामा मस्जिद की अगर यहाँ पर अगर बात की जाए सीहोर जिले की दोस्तों, तो सीहोर जिले में जामा मस्जिद का निर्माण मुगुद्दीन शाह ने कराया, यह हमने देख लिया। लेकिन इसके अलावा भी सीहोर जिले में बहुत से आकर्षण के केंद्र है, बहुत से ऐसे नाम हैं जो कि आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिनमें पहला है सलकनपुर का मेला। तो आप लोगों से पूछा जाता है कि सलकनपुर का मेला किस जिले में लगता है, तो आपका आंसर होगा सीहोर जिले में। यहीं पर सलकनपुर मंदिर भी, सलकनपुर में बिजासन माता का मंदिर भी स्थित है। इसके अतिरिक्त अगर आप लोगों से पूछा जाए देश का पहला आवासीय खेल विश्वविद्यालय कहाँ बनाया गया, तो भी आपका आंसर क्या होगा, सीहोर में बनाया गया है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, चंदेल शासकों के द्वारा। खजुराहो के मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों के द्वारा कराया गया था, यह आपको अच्छे से याद रखना है। चंदेल शासकों ने यहाँ पर पिचासी मंदिरों का निर्माण कराया था और खजुराहो को पत्थरों पर तराशी गई नगरी भी कहा जाता है, यह आपको अच्छे से याद रखना है। मंदिरों के निर्माण के बाद चंदेलों ने अपनी जो राजधानी है वह महोबा स्थानांतरित की थी। इससे पूर्व खजुराहो चंदेल वंश की राजधानी थी। वर्तमान समय में बात की जाए खजुराहो कहाँ स्थित है, तो आपका आंसर होगा छतरपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और खजुराहो का जो सबसे बड़ा मंदिर है वह कंदरिया महादेव मंदिर है, जिसकी तुलना किससे की जाती है या आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि हम अपने हर वीडियो में आप लोगों को बताते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय रूप से भाग लेने वाली आदिवासी समुदाय का नाम क्या था, तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वह क्या होगा, तो राइट आंसर आप लोग लगाएंगे ऑप्शन नंबर ए भील। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय रूप से भाग लेने वाली आदिवासी समुदाय जो है वह भील थी और इनका नेतृत्व जो है टांट्या भील के द्वारा किया गया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है चंदेरी के पास पंद्रहवीं शताब्दी में निर्मित पुराने मदरसे को किस रूप में जाना जाता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए उजर के रूप में जाना जाता है। यह आपका पटवारी एग्जाम 2018 में पूछा गया प्रश्न है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद रखेंगे। चंदेरी के पास पंद्रहवीं शताब्दी में निर्मित पुराने मदरसे को उजर के रूप में जाना जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है शिवपुरी किस राजवंश से संबंधित राजाओं का आखेट स्थल है, तो यह आप लोगों से पूछा जा रहा है। राइट आंसर इसका जो होगा वह है आपका ऑप्शन नंबर ए मुगल।
शिवपुरी मुगल राजवंश के राजाओं का आखेट या शिकार स्थल रहा है। शिवपुरी के घने जंगलों में मुगल सम्राट शिकार खेलने आते थे और यहीं से जो मुगलों का सम्राट था अकबर, इसने अपनी सेना में हाथी भी रखे थे। यह क्वेश्चन भी आप लोगों को याद रखना है। यह क्वेश्चन भी आपके पटवारी एग्जाम 2018 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया राजा भोज किस वंश से संबंधित थे? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का, बताइए जल्दी से। अभी मैंने आप लोगों को बताया था क्वेश्चन, अगर आप वीडियो को ध्यान से सुन रहे हैं तो आसानी से इसका आंसर कर पाए होंगे। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, परमार राजवंश से। राजा भोज जो है यह परमार राजवंश के नौवे राजा थे। मैं अभी आप लोगों को बता चुका हूं कि किस स्थान के राजा थे, नौवे राजा थे। परमार वंश ने मालवा पर 1000 से तेरह सौ पचास, तेरह सौ पांच तक राज किया था। अब देखिए यहां पर राजा भोज से जो क्वेश्चन बनता है वो पहला क्वेश्चन क्या बनता है कि प्रदेश की राजधानी भोपाल का जो नाम है किसके नाम पर रखा गया? तो आपका आंसर होगा राजा भोज के नाम पर रखा गया। पहले इसका नाम भोजपाल था, भोजपाल शहर था, फिर इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया, भोपाल शहर कर दिया गया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर पूछा है मौर्यों के पश्चात किस वंश के शासकों का शासन वर्तमान मध्य प्रदेश पर नहीं था? तो इसका जो राइट आंसर है वो आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर इसका जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, कुषाण। मौर्यों के पश्चात कुषाणों का शासन मध्य प्रदेश पर नहीं था। मौर्य के पश्चात याद रखना है आप लोगों को कुषाणों का शासन नहीं था। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले यहाँ पर अगर कुषाण वंश की बात कर ली जाए तो कुषाण वंश की जो स्थापना है कुजुल कडफिसस के द्वारा की गई थी। इसकी दो राजधानियां थी, पहली पुरुषपुर, दूसरी थी मथुरा। कुषाण वंश का जो सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक था वह कौन था? तो आपका आंसर होगा कनिष्क। और कनिष्क ने ही महान सिल्क मार्ग की शुरुआत भारतीयों के लिए की थी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है महाकाव्य काल में उल्लेखित कौन सा नगर वर्तमान मध्य प्रदेश में नहीं है? राइट आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जनकपुरी। महाकाव्य काल में उल्लेखित जनकपुरी जो शहर है यह वर्तमान मध्य प्रदेश में नहीं है। जनकपुरी नेपाल का प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है। यह नगर प्राचीन काल में मिथिला की राजधानी था। यहाँ के प्रसिद्ध राजा राजा जनक थे, जिनका नाम आपने महा सॉरी रामायण में सुना होगा, जो कि माता सीता के पिता भी थे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है छठी शताब्दी ईसा पूर्व के 16 महाजनपदों में से निम्न में से कौन सा महाजनपद मध्य प्रदेश में था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का option number A, Avanti. Avanti महाजनपद जो है यह मध्य प्रदेश में शामिल था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपसे क्या पूछा गया है। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है खजुराहो मंदिर को किस वंश ने बनवाया था? काफी इजी क्वेश्चन अभी हमने पढ़ा था, चंदेल शासकों के द्वारा बनवाया गया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें एमपी गवर्नमेंट के किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन लेने के लिए।
साथ ही टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, आप लोगों को यह सभी पीडीएफ अगर फ्री में चाहिए हो तो। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, वह शासक जिसने प्रथम बार सांची में स्तूप बनवाया था कौन था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी सम्राट अशोक ने। सांची स्तूप का निर्माण जो है सम्राट अशोक के द्वारा कराया गया था। यह आप लोगों को काफी अच्छे से याद रखना है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है राजा मानसिंह तोमर किस राज्य के राजा थे? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर आप लोगों का होने वाला है ऑप्शन नंबर सी ग्वालियर। राजा मानसिंह तोमर जो हैं यह ग्वालियर राज्य के राजा थे। इनके शासनकाल को ग्वालियर के इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है। तो यदि क्वेश्चन बनता है कि किसके शासनकाल को ग्वालियर के इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है तो आपका आंसर होगा राजा मानसिंह तोमर। ग्वालियर के किले में स्थित मानसिंह महल, गुजरी महल, ये जो है हिंदू स्थापत्य शैली के अनुपम उदाहरण है जो कि इनके द्वारा निर्मित कराए गए थे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर पूछा गया है उज्जैन प्राचीन कालीन अवंती राज्य की राजधानी थी और वहां पर किसका शासन था, आप लोगों से पूछा जा रहा है। राइट आंसर होगा राजा विक्रमादित्य का। उज्जैन प्राचीन कालीन अवंती की राज्य की राजधानी थी और वहां पर राजा विक्रमादित्य का शासन चलता था। उज्जैन क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है, जहां पर प्रत्येक बारह वर्षों के अंतराल पर सिंहस्थ कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है, जो कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा मेला है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है होलकर वंश के संस्थापक कौन थे? तो काफी इजी, अभी मैंने आप लोगों को बताया था, मल्हार राव होलकर जो है या होलकर वंश के संस्थापक थे। यह आपको अच्छे से याद रखना है। इनका समाधि स्थल कहाँ है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, अभी कांस्टेबल एग्जाम 2022 में पूछा गया था। तो राइट आंसर आप लोगों का होगा भिंड में। और ये जो क्वेश्चन जो मैं आपको बताया ये एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 23 अगस्त 2017 के सेकंड शिफ्ट में भी पूछा गया था। तो होलकर वंश के संस्थापक थे मल्हार राव होलकर, इनका समाधि स्थल स्थित है भिंड में। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा जा रहा है सांची के स्तूप का निर्माण किसने कराया? सम्राट अशोक ने कराया। क्वेश्चन रिपीट हुए हैं कुछ। यहां पर देखिए बोला गया है इतिहास के अनुसार किसने ग्वालियर की स्थापना की। तो यह आप लोगों से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। राइट आंसर आपको बताना है। कांस्टेबल एग्जाम 2017 में पूछा गया प्रश्न है। राइट आंसर होगा option number C, sorry D, Suraj Sen ने। इतिहास के अनुसार सूरज सेन ने ग्वालियर की स्थापना की। यह शहर गुर्जर प्रतिहार राजवंश, तोमर व बघेल कछवाहों की राजधानी रहा है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है दिलावर खान मालवा सल्तनत की शुरुआत की। यहाँ पर देखिए ये थोड़ा सा इस प्रकार से था क्वेश्चन। दिलावर खान ने अलग अलग है मालवा सल्तनत की शुरुआत की और कहां पर अपनी राजधानी की स्थापना की। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि दिलावर खान ने किसे अपनी राजधानी बनाया था। काफी इजी क्वेश्चन है, आप लोगों से बनना चाहिए। इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का option number A Mandu. Dilawar Khan ने मालवा सल्तनत की शुरुआत की और मांडू को अपनी राजधानी बनाया था।
तेरह में अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली सल्तनत में मांडू को शामिल कर लिया था, परंतु तुगलक वंश के पतन के दौरान तुगलक गवर्नर दिलावर खान ने चौदह से एक में स्वतंत्र मालवा साम्राज्य की स्थापना की, जिसकी राजधानी मांडू थी। दिलावर खां का वास्तविक नाम जो है हुसैन था। यह अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि दिलावर खां का वास्तविक नाम क्या था, तो आपका आंसर होगा हुसैन था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से पूछा जा रहा है भोपाल की जामा मस्जिद किसने बनवाई थी, तो इसका जो राइट आंसर है वो आप बताएंगे जल्दी से। अभी हमने देखा था सीहोर की जामा मस्जिद किसने बनाई थी, जिसका मुगुद्दीन शाह राइट आंसर था। यहाँ पर पूछा गया भोपाल की जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया, तो इसका करेक्ट आंसर अब आप लोगों को बताना है दोस्तों। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, कुदुसिया बेगम ने। किसने कराया था? कुदुसिया बेगम के द्वारा भोपाल की जामा मस्जिद का निर्माण कराया गया था। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और जो भोपाल की जामा मस्जिद है यह दिल्ली की जामा मस्जिद के समान ही चार बाग पद्धति पर आधारित है। यदि आप लोगों से पूछा जाए कि चार बाग पद्धति की जो खोज है किसके द्वारा की गई थी, तो इसका आंसर होगा बाबर के द्वारा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा सेशन आज का समाप्त होता है और हमने आप लोगों के लिए क्विज रखी है जिसका आंसर आप लोगों को हमें कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है, दक्षिण मालवा में व्यापक रूप से गाया बजाया जाने वाला लोक संगीत है जो मराठा से होकर आया था। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें ऐसा कौन सा लोक संगीत है जो दक्षिण मालवा में गाया बजाया जाता है और यह मराठों से होकर आया था। तो इसका राइट आंसर आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। यदि आप लोगों ने अभी तक PDF डाउनलोड नहीं की तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आसानी से PDF डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में ही आप लोगों को व्हाट्सअप नंबर भी दिया गया है जिससे आप आसानी से PDF प्राप्त कर पाएंगे। जय हिंद दोस्तों।